आप सबको डॉक्टर रजनी रवन जासा आचार संस्कृत विवायग राजकी महरानी सुदर्शन कन्या महाविद्याले भीका निर्का नमस्कार स्विकारों हमने समास प्रकरण प्रारंब किया है और थोड़ा से हमने उसका जो मूल जो आधार एक तरह से उसको समझने का प्रियास किया अब हम जिस तरह से समास का क्रम है केवल अव्यवी भाव तत्पुरुष बहुरीहि द्विगू और ज्वंद्व इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे तो पहले केवल समास को देखते हैं इसमें दो समास है एक तो दो समस्त पद हैं एक तो उदाहरन निसका एक तो है भूत पूर्वा है जो हमने बार-बार पढ़ा लेकिन एक बार मैं आज उसको पुना अंतिमी रूस से बता देता हूं ताकि उसके आधार पर आपकी समझ बन जाएगी कि समास कैसे होता है तो मान लिजिए भूत पूर्वा है तो भूत पूर्वा मैं आपको बताया कि पहले अपने को लिखना होगा लोकिक विग्रह, लोकिक विग्रह का अर्थ है कि उसका अर्थ क्या है समास का जैसे का भूत पूर्वा तो वास्तम में इसकी मीनिंग क्या हुए इसका अर्थ क्या हुआ तो इसका अर्थ हुआ पूर्वम भूता जो पहले हो गया उसको भूत पूर्व कहते हैं तो उस मीनिंग को उस अर्थ को समझाने के लिए हम समास का लोकिक विग्रह करते हैं तो लो पूर्वअम आपको दिया गया था सु ओजा समोटसस याद करने के लिए सु प्रत्य जिसे आपने याद कर लिया होगा ऐसा मैं समस्ता हूँ तो पूरवअम पूरवम हुआ और भूतसू हुआ जब समास करते हैं तो इसका समास होता है सहसुपा सुत्र से सुबन्थ का सुबन्थ के साथ समास होता है अईसा सहसुपा कहा तो समास होने के बाद क्या होता है कि सुपो धातु प्राति PAD Kilya est Race उससे जो इसके इसकी भिभक्ती है उसका लुप हो जाता है पूर्व में अम भिभक्ती है और भूद में सू भिभक्ती है भक्ति मतलब भक्ति के प्रत्य है तो पूर्व के साथ भक्ति क्या है और भूत के साथ भक्ति क्या है तो यह हो गया अब चुकि समास हुआ और समास होने के बाद सुपो धातु प्राति पदिकयों से क्या कहते हैं उसकी विवक्ति का लोप हो गया तो अम का भी लोप हो गया और सू का भी लोप हो गया बचा क्या पूर्व और भूत तो पूर्व भूत बनना चाहिए पूर प्लस भूत पूर् पाणिनी निर्देश पाणिनी ने बताया एक सूत्र लिखा उसमें लिखा भूत पूर्वे चरट भूत पूर्व होने के लिए उसके उसमें भूत पूर्व बताने के लिए चरट प्रत्य भी लगा सकते हैं जैसे विभागा ध्यक्ष चरह इसका मतलब हुआ कि भूत पूर् तो उस भूत् पूर्व के लिए चरट प्रत्य लगाते हैं, ऐसा कहा, तो पारनी ने कौन शब्द का उपयों किया? भूत् पूर्व का, पूर्व भूत्का नहीं किया, तो इसी को निर्देश मानकर, चुकि पानिनी ने पानिनी के अश्टा ध्याई से ही हम पढ़ रहे हैं व्याकरण ये तो आपको फर्ष्ट येर में भी पता होगा तो चुकि पानिनी कह रहे हैं कि भूत पूर्वे चरट भूत पूर्व में का अर्थ बताने के लिए चरट प्रत्य का योग करना चाहिए तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि भूत पूर्व शब्द है न कि पूर्व भूत है तो इसी के निर्देश से इसी के बल से भूत पहले आ गया और पूर्व बाद में आ गया तो भूत पूर्व बन गया और भूत पूर्व जब बना तो इसको पुनापद बनाने के लिए क्या करते हैं इसको पुनापद बनाने के लिए क्या करते हैं इसको पुनापद बनाने के लिए प्रसमा विभक्ति का एक वचन यानि की सूँ प्रत्य का योग करते हैं तो भूत पूर्व सूँ और फिर वो अन्यकारे होकर वो भूत पूर्वह बन जाता है अपने को इतना ही पढ़ना है बहुत इसके कैसे बना सूँ का अभी सर्ग कैसे हुआ ये अपने को आवश्यक नहीं आज आपको लिखकर भेज दिया गया है जितना भेजा है उतने पर ही ध्यान रखना है तो इस तरह से हमने भूत पूर्वह रूप की सिद्धी करी अब इसके बाद केवल समास में ही एक और उदारन आता है वागर्थाविव वाणी और अर्थ के समान तो वाणी और अर्थ के समान कैसे हुआ तो वागर्थव इव वागर्थव इव इसका लोकिक विग्रह हुआ जो यदि इसको समझना चाहें तो इसका विग्रह हुआ वागर्थव इव वागर्थव इव वागर्थव इव वाणी और अर्थ के समान यह मतलब समान तो कौन है इसके लिए का है तो कहते है भगवान शंकर और भगवती पारवती भगवान संकर यदी माता पारवती यदी वानी है तो भगवान शंकर अर्थ है उसका यह कालिदास ने लिखा वागर्थाविवसंप्रिप्तो वागर्थ प्रतिपत्य तो वागर वाणी और अर्थ के समान ये इसका लोकिक विक्रा यदि करेंगे तो वाग अर्थो इव वागर्थो इव इसी को कहा वाग और अर्थ क्या हुआ वाग चा अर्थ चा वाणी भी और अर्थ भी वाणी और दोनों ये होते हैं वागर्थ और वो द्वीवचन में वागर्थो हो जाते हैं जैसे बालका बालको होता है वाचो वाचा ऐसे होता है वागर्थो हो गया ठीक है अब वागर्थो होने के बाद हमें यह देखना पड़ेगा कि वागर्थो वागर्था भी वाणी और अर्थ के समा अब वागर्थाविव हो गया अब क्या होगा इसके बाद अलोग की क्विग्रा तो वागर्थो तो वागर्थो किस से बनता है वागर्थो बनता है वागर्थ अउ प्रत्मा का दूवचन वागर्थ अउ वागर्थो और इसका समास किस से हो रहा है इवसे वागर्थव का समास किसे और है इव से तो वागर्थव में वागर्थव वाणी और अर्थ दोनों वागर्थव तो वागर्थव अब प्लस इव अब इनका समास हुआ कौन से सूत्र से यही सह सुपा से सह सुपा से इसका समास हुआ और जब समास होगा तो सुपो धातु प्राति पदिकयो एक सूत्राता है उससे अउ का विभक्ति का लोप प्राप्त होता है जैसे उसमें हुआ ना भूत पूर्वे भूत पूर्वा में पूर्वा के अम का लोप हो गया और भूत के सू का लोप हो गया तो यहां भी अव का लोप प्राप्त होता है फिर हुआ क्यों नहीं तो कहते हैं कि इवे नसह समासे विभक्तिया लोपश्च विभक्तिया लोपश्च इव के साथ यदी समास होगा तो इव के साथ यदी समास होगा तो विभक्ति का लोप नहीं होगा फिर से समझे इसको वागर्थव का समास किस से हो रहा है इव से हो रहा है वागर्थ किस से हुआ वागर्थ अव अव कौन सा है सु अव जस अव वागर्थ अव अपलस उधर क्या हो गया इव वागर्था विव ठीक है वागर्थव अब वागर्थव वागर्थव इव में अव का लोप नहीं हुआ तो वागर्थव ही रह गया रह गया ना और वागर्थव इव यह है हमने पहले भी पढ़ा है फर्स्ट यहर में तो वागर्थव अव है वागर्थव के अंत में क्या है अव है तो अव की जगह क्या आगया आव आई की जगह आई औ की जगह आव आई की जगह आव आगया तो वागर्थाव और उधर इव है वागर्थाव का जो हलन्त वह है उसमें इव का इव मिलेगा तो वागर्थाव इव मैंने लिखके आपको भेजी दिया है वह आपने देख लेना है तो इस तरह से वागर्था विव भी सिद्ध होता है इसमें सबसे बड़ी ध्यान करने वाली बात यही है कि यहाँ पर विभक्ती का लोप नहीं होता है विभक्ती का लोप नहीं होता है इसलिए वागर्था विव बना ठीक है अब इसके बाद तीसरी सिद्धी है अपने पास आज की और वो अब हम आ जाते हैं उस पर क्या नाम है अब दोनों पूरे हो गए कौन से कौन से पूरे हो गए दोनो पूरे हो गए केवल समास केवल समास के दोनों उदारण पूरे हो गए दोनों हो गया केवल समास के बाद कौन सा समास आता है केवल समास के बाद आता है अव्यई भाव अव्यई भाव समास क्या हुआ अव्यई भाव समास हुआ हुआ समास जो अव्य रूप को प्राप्त कर लेता अव्य क्या होता है आप पूछ सकते हैं तो अव्य होता है जिसका रूप परिवर्तन नहीं होता है जैसे इव है न इसमें आगर था भी वपन ने पढ़ा न तो इव अव्य है क्योंकि इसका रूप कभी परिवर्तन नहीं ह इसको अव्या कहते हैं तो ऐसे शब्द के साथ जब समास होता है तब उसको अव्याई भाव समास कहते हैं अभी जो हमने वागर्था भी पढ़ा तो यह केवल समास में पढ़ा इसको अव्याई भाव में नहीं रखा क्यों इसलिए कि वागर्था विव का जो समास हुआ यह केवल समास इसलिए हुआ अव्याई भाव समास भी है क्योंकि अव्याई के साथ समास हो रहा है केवल समास में इसलिए इसको रखा कि अव्ययम विभक्ती नाम का जो सूत रहता है उससे इसका समास नहीं होता है अव्ययम विभक्ती में इसका समास नहीं होता है सहसुपा से ही इसका समास होता है इसलिए इसको केवल समास में ही रखा गया आगे जब हम अव्यई भाव समास पढ़ेंगे तब अपने को समझ में आने लगेगा कि किस तरह से अव्यई भाव समास में नहीं आता तो वागर था अब यहां अव्यई भाव समास का देखते हैं एक रूप है पहला सबसे पहला रूप हम पढ़ते हैं अधि गोपम आपको बेजा हुआ है अधि गोपम क्या हुआ गोपा कहते हैं गोपालक जो इस्तरी है गाय का जो पालन करती है जो महिला उसको गोपा कहते हैं गोपा और जो पुरुष है उसको क्या कहते हैं उसको कहते ह गोप गोपा और गोपा है और गोपी क्या होता है गोपी होता है गोप की पत्नी गौले की पत्नी या बेटी गोपा वहिस्त्री होगी जो स्वयम गाय का पालन करती है और गोपी वहिस्त्री होगी जो गाय का पालन करने वाले की पत्नी है बेटी है बहन है इस तरह से गोपी होगी तो अपने को यहां पढ़ना है गोपम अधिगोपम तो गोपा अधिगोपम में लोकिक विग्रह क्या होगा तो कहते हैं गोपी सब्तमी एक बचन में गोपा का रूप बनता है गोपी क्या रूप बनता है गोपी गो अप्पा में छोटी की मातला गोपी मतलब जैसे वरिक्षे वरिक्ष पर उसी तरह से गोपी मतलब गोपा में गोपा पर जैसे कहें कि गोपा पर क्या है दूद की धार पड़ी है ना गाय दूर रही थी और दूद बहुत ज़ादा निकल गया उसके चेरे पर छिटे पड़ गए तो क्या हुआ गोपा पर गोपा में मुझ effort अनेख गुण है गोपा में अनेख गुण है अधिकरण यानि कि सब्तमी है गोपी में तो सब्तमी में कौन सा प्रत्या आता है आपको यदि याद हो गीं प्रत्या है सब्तमी एक वचन में गीं प्रत्या है आपको दिया था लेके सू ओजस तो आपने याद किया हो गया तो क्या हो गया गोपा गी और प्लस अधी सब्तमी को बताने के लिए अधी उपसर्ग का प्रियोग आता है तो गोपा गी प्लस अधी अब समास हो गया तो गी का लोप हो गया कौन से सूत्र से समास होता अव्ययम विभक्ती सूत्र से आपको लिखा हुआ और उपसर जनम पूर्वम से अधी पहले आ जाता है तो अधिगोपा हो गया अधिगोपा का आज हो जाता तो अधिगोप हो गया तो अधिगोप रूप बनता है अब इसको पद बनाने के लिए प्रथम पुरुष का प्रथमा का एक बचन सू लाते हैं असू की जगापन अब ये नपनसक में हम हो जाता है और इस तरह से पम रूप बनता है तो आज अभी इसको इसी तरह से रखिए कल इसको और अच्छी तरह से समझेंगे धन्यवाद